नमस्कार दोस्तों बात करेंगे गॉल बेडर स्टोन्स के बारे में नॉमली इसे पित्ते में पत्थरी के नाम से जानते हैं बहुत कॉमन बिमारी है बहुत लोग इसे शिकार है और दूरबिंद से होने वाला ये सबसे कॉमन ओपरेशन है वर्ल्ड वाइड इसके बारे में जाने से पहले ये जानें कि गॉल बेटर का क्या function है एक गॉल बेटर जो है छोटा सा एक organ है जो लीवर के just नीचे रहता है और लीवर जो juice बनाता है जिसे हम बाइल के नाम से जानते हैं, वो एक pipe के रास्ते नीचे छोटी आंत में transfer होता है, ये juice हमारी digestion में काम आता है, और जिस time में हम खाना नहीं खा रहे होते, यानि कि पेट खाली होता है, या इस छोटी आंत में खाना नहीं होता, उस time में इस pipe का जो outlet है, वो बंद रहता है, और बाइल है, वो सारा गॉल बेटर के अंदर accumulate होता रहता है, एक छोटे से duct के जरिये, जिसे हम cystic duct के नाम से जानते हैं, गॉल बेटर का size बहुत छोटा होने की वज़े से, वो इस बाइल में से पानी को निकालता रहता है, उसे गाड़ा करता है, ताकि वो से store कर पाए, और जब हम खाना खाते हैं, उसके बाद गॉल बेटर contract करता है, इस बाइल को आत में भेजता है, ताकि वो digestion के help में काम आए, लिकिन अगर किसी कारण ये बाइल जरूरत से ज़्यादा concentrated हो जाए, यानि बहुत ज़्यादा गाड़ा हो जाए गॉल बेटर के अंदर, तब इसमे stone बनने का risk रहता है, और जैसे ही छोटे-छोटे stones बनते हैं, ये धीरे-धीरे बढ़ने लगते हैं और गॉल बेटर में ये problem create करने लगते हैं, अगर ये कोई stone गॉल बेटर के outlet के आगया ने, उसके मूँ के आगया के first जाए, तो उस तमें बहुत तेज patient को pain होता है, और usually यह पेट के राइट अपर अब्डॉमन पर एक intense pain patient feel करते हैं many times खाना खाने के बाद यह pain feel होता है कि क्यों उस टाइम पर ही गॉल बेटर कॉंटरक्ट करता है और after a while अगर यह stone slip होकर वापिस चला जाता है तो यह pain ठीक भी हो सकता है severe pain की बजाए patient को मीठा-मीठा थोड़ा-थोड़ा दर्द भी हो सकता है acility की complaint भी हो सकती है race subluction भी gall better stone की हो सकते है और कुछ cases में without any symptoms सी patient को stone रहते हैं जब तक कि वो block नहीं करते cystic tract को तब तक उने कोई भी pain feel नहीं होता अगर यह stone बहुत देर तक यानि 6 गंटे से जादर तर आपको pain कर रहा है तो तब पित्ते में swelling आ जाती है और यह swelling धीरे-धीरे बढ़ने लगती है pain जो है वो ठीक नहीं होता आपको fever हो सकता है infection की वज़े से nausea, vomiting ऐसी चीज़े हो सकती है और आपको एक emergency condition में hospital जाना पड़ सकता है गॉल बिटर स्टोन को हम कॉले लीथियसे के नाम से जानते है यानि कि पित्ते में पत्तरी होना लेकिन जब इसमें सूजन आ जाती है तो हम इसे कॉलेसे स्टाइटिस के नाम से जानते है यानि कि पित्ते में अब swelling आ गई तो कौन-कौन से test करवा जा सकते है पहल जब आप doctor के पास जाएंगे अगर आप quality pain है तो doctors आपको check करकर आपके पेट को दबाकर कई बार बता सकते है कि ये pain गॉल बिटर के area में है और काफी हर्तक शक है कि गॉल बिटर में stone हो सकता है इसके बाद कुछ blood test किये जाते हैं जिसमें कि liver के test हो रहते हैं जिनके alter होने की वज़े से भी इशक पढ़ सकता है कि गॉल बिटर में stone है और एक ultrasound scan करवा जाता है जिसमें जारत दर patients के stone pick हो जाते हैं scan में stone देखने के इलाबा stone कितने हैं, क्या size के हैं, किस region में हैं और क्या वो गॉल बिटर को obstruct कर रहे हैं या नहीं या पित्ते में swelling आई है या नहीं ये सब भी उसमें देखा जा सकता है कुछ cases में जब doubt हो कि अगर कोई और complication तो नहीं हो गई है तो उस cases में CT या MRI भी हम patients को advise कर सकते हैं ताकि operation से पहले हमें कोई भी doubt ना रहे हैं इन test के बाद अगर patient को symptoms हैं तो doctors usually दूर बिन के थूर ये operation advise करते हैं जिसमें की गॉल बिटर को remove कर दिया जाता है बहुत frequently patients से हमें question पूछते हैं कि क्या इसमें पूरा गॉल बिटर निकालना ज़रूरी है क्या हम सिर्फ stone नहीं निकाल सकते तो yes इसका अंसर यही है कि पूरा का पूरा पित्ता निकालना ज़रूरी है क्योंकि जब उसमें stone बन गया है तो गॉल बिटर नॉर्मल नहीं है इसलिए इसका standard operation ही gallbladder removal है rather than की stone removal जैसा कि हम kidney patients में करते हैं क्योंकि kidney एक vital organ है उसमें से सिरफ stone ही निकाला जाता है unless की kidney खराब ना हो लेकिन gallbladder के case में पूरा का पूरा gallbladder ही निकालना एक operation option है तो advice यही है कि अगर आपको gallbladder stones हैं और उसके कारण कोई भी symptoms हैं तो doctor से मिलिए और जल्दी से जल्दी इसका operation करवाईए ताकि इस simple operation से हम अपनी normal life में वापिस आ सकें और जो यह बहुत सारी complications है उनसे बच सकें कुछ conditions में patients time रहते operation नहीं करवाते वों कहीं चले जाते हैं during travel उन्हें pain हो गया या आप किसी और country में travel कर रहे हैं वहाँ जाकर यह pain हो गया जहां पर आपको emergency aid नहीं मिल पा रही है तो ऐसी conditions में unnecessary risk आप अपनी life से ले रहे हैं और एक simple सी surgery को award करके आप अपने साथ एक तरह का time bomb करी कर रहे हैं तो किसी भी time आपको बड़ी मुसीबत में डाल सकता है कुछ conditions में यह भी माना जाता है कि बहुत साल gall better में stone रहने के वज़े से even patients को cancer होने का भी risk बढ़ जाता है और gall better cancer भी कुछ patient में develop हो सकता है अगर यह stones बहुत साल उनके अंदर रहते वीडियो देखकर आपको gall better stones के बारे में एक अच्छा एडिया लगा होगा अगर आप या आपके आसपास कोई से पीडित है तो आप एक अच्छा decision लेपाएंगे और बहुत ही जल्दी इसे लैपरोस्कोपिक सदरी से या मिनी लैपरोस्कोपिक सदरी से इस कॉल बेटर को निकलवा अगर एक हेल्दी लाइफ में दुबारा वापिस आजाएंगे अगर आपको लगता है कि वीडियो आपके किसी काम का है तो काइंडल लाइक शेर एंड सुब्सक्राइब थैंक्यू झ покупता है